दोस्तों फिर हम बात करने वाले HDFC bank के बारे में एंड HDFC bank के अंदर आज आपको यहाँ पर फोर परसेंट के अराउंड की एक बहुत ही बड़ी गिरावट देखने को मिली है। एंड आज HDFC bank की वजह से ही आज ओवरऑल मार्केट के अंदर जो है वो आपको वीकनेस देखने को मिली है। जो यहाँ पर बैंक निफ्टी एक डेढ़ परसेंट माइनस में क्लोज हुआ है, Nifty almost one percent negative close हुआ है। उसका मेन रीज़न यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको HDFC bank देखने को मिल रहा था एंड उसके बाद उसको यहाँ पर जो है वो हैंड मिलाया और एक बड़ी वेटेज रखने वाली कंपनी रिलायंस ने। तो दोस्तों HDFC bank के अंदर आज इतनी ज़बरदस्त गिरावट क्यों हुई है, उसके पीछे का रीज़न क्या है, कितने रीजंस है, कौन सा यहाँ पर जो है वो इम्पोर्टेंट है एंड कौन सा रीज़न है जो जस्ट न्यूज़ बेस्ड है एंड न्यूज़ के साथ वो चला जाएगा, ठीक है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि क्या HDFC bank को यहाँ पर हम बाय कर सकते हैं या फिर नहीं, ये चीज़ें हमें यहाँ पर जाननी है। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबको पता होना चाहिए कि HDFC bank अब यहाँ पर अकेला नहीं है, इसके अंदर अब यहाँ पर HDFC limited पूरी की पूरी कंपनी आ चुकी है। एंड ये जो है वो टोटल मिलके यहाँ पर 40 बिलियन डॉलर्स की एक नई कंपनी बना रहे हैं। मतलब ये दोनों मिलके अब 40 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पर जो है वो ओवरऑल मार्केट कैप रखते हैं। तो अब यहाँ पर सिर्फ HDFC bank के रिजल्ट्स नहीं आएंगे, इसके साथ यहाँ पर आपको HDFC limited के भी जो नंबर्स है वो देखने को मिलेंगे जो इसके अंदर इंक्लूडेड रहेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर कुछ ऐसा हुआ कि HDFC bank ने यहाँ पर जो उनकी इन्वेस्टर्स की मीट हुई थी उसमें उन्होंने बताया कि ये जो ये मर्जर ये सब चीज़ें जो हुई है उससे यहाँ पर कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर थोड़ा सा इफेक्ट आएगा। किस चीज़ के ऊपर अफेक्ट आएगा, जो मेजर चीज़ें होती है, सबसे पहला तो मार्जिन, ठीक है। अब ये मार्जिन जो है वो यहाँ पर थोड़ा सा कम होता हुआ देखने को मिलेगा। And second and most important thing वो है यहाँ पर बैड लोन्स, ठीक है। HDFC bank का जो बैड लोन का रेशियो है वो था 1.2 के अराउंड और उनका एक्सपेक्टेशन है कि क्वार्टर टू के अंदर वो इंक्रीज होकर 1.4% के अराउंड का यहाँ पर हो जाएगा आफ्टर the merger. तो ये एक कंसर्निंग साइन है जो यहाँ पर ओवरऑल मार्केट ने यहाँ पर विटनेस किया है। तो अब दोस्तों यहाँ पर और कुछ चीज़ें भी जो है वो हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है, जैसे कि HDFC bank and HDFC limited का जो यहाँ पर मर्जर हुआ है उसकी वजह से जो इनकी बुक वैल्यू है वो भी यहाँ पर कम हो चुकी है, जिसकी वजह से शेयर का प्राइस थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। उसकी वजह से भी करेक्शन यहाँ पर आना चाहिए एंड वो सारे करेक्शंस का जो है वो आज यहाँ पर आपको आउटलुक देखने को मिला है, ये फैक्टर आउट हो चुका है। अब इसमें से कौन सी कौन सी चीज़ें हैं जो यहाँ पर न्यूज़ बेस्ड है और वो यहाँ पर जो है वो आने वाले एक दो दिन के अंदर चली जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं कहूँ न्यूज़ बेस्ड, अगर मान लो गिरावट अगर हुई है तो वो है जस्ट ये बुक वैल्यू वाली, उसके अलावा कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर ये जो बैड लोन्स, ठीक है, एंड मार्जिन का ये जो इश्यू यहाँ पर खुद कंपनी ने बताया, खुद बैंक ने बताया, वो आपको क्वार्टर टू के नंबर्स के बाद ही पता चलेगा। बट स्टिल यहाँ पर क्या HDFC bank एक बेटर बेट बनेगा या नहीं? आप अगर बाकी सारे सेक्टर के stocks को देख लो, आज एक्सिस बैंक ने अपना नया ऑल टाइम हाई लगाया है। आज यहाँ पर जो है वो ICICI bank भी पॉजिटिव था।
पीएसयू stocks तो है ही पॉजिटिव, बट स्टिल यहाँ पर क्या हो गया, आज ज़्यादा ही HDFC bank drag कर गया। इसलिए जो छोटे पीएसयू बैंक जैसे कि Indian Overseas Bank, Union Chartered Bank, Central Bank of India, ठीक है, ये सारे जो बैंक यहाँ पर ऊपर आए थे उनके अंदर हमें एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। सो क्या अब हमें यहाँ पर HDFC bank को बाय करना चाहिए या फिर नहीं, उसके लिए हमें इसको वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर स्टडी करना रहेगा। वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर अगर हम यहाँ पर HDFC bank को देखें तो इसने यहाँ पर अभी तक 2021 का ये जो हाई है उसको अभी तक ब्रेक नहीं किया। चलो ब्रेक करने का यहाँ पर ट्राई ज़रूर किया है बट उसके ऊपर एक बार भी क्लोज नहीं हुआ। Now on the down side 1540 हमारे लिए सपोर्ट है, that is HDFC bank का। अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो गया तो यहाँ से स्टॉक जो है वो 1400 एंड 1400 के बाद 1300 तक आता हुआ देखने को मिलेगा। 1300 ये लेवल होगा जहाँ पर हमने हमारे प्रीमियम स्टूडेंट्स के साथ लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी की थी, ठीक है, वहाँ से हमें 1700 तक की रैली देखने को भी मिली थी। बट मार्केट का ओवरव्यू क्या है तो अभी भी जितने भी इंटरनेशनल ब्रोकरेजेस है वो यहाँ पर HDFC bank के ऊपर पॉजिटिव है, सिर्फ एक ब्रोकरेज के सिवाय, एंड वो है नोमुरा। नोमुरा का सिर्फ टारगेट है वो यहाँ पर है 1800 का, जो यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, बट उनका टारगेट 2100 प्लस का था जिन, जिसको उन्होंने कट किया है। बाकी जितने भी ब्रोकरेजेस के टारगेट देखो सबके टारगेट इस, जो है वो आपको 2000 प्लस के देखने को मिलेंगे एंड हाईएस्ट टारगेट है 2300 का HDFC bank के ऊपर। सो, हमारा तो व्यू बुलिश है बट थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर अगर होता है।